Python की ऐसी libraries जिनके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना होगा, अगर सुना होगा तो बहुत कम चांसेस हैं कि आपने यूज़ की होंगी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर अम्मार तुफैल और मैं आपको Python सिखा रहा हूँ। Python सीखने के लिए आपको Python की libraries को मास्टर करना पड़ता है। libraries लोगों के लिखे हुए बड़े बड़े कोड्स होते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कितनी ऐसी libraries हैं जो लेटेस्ट हैं और आपने यूज़ नहीं की होंगी, और मैं गारंटी देता हूं एटलीस्ट तीन तो आपने यूज़ नहीं की होंगी, आप जितने मर्जी एक्सपर्ट हों Python के। Let's jump into the video. यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन शेयर हो रही है, आप देख सकते हैं कि मैं आज आपको बताऊंगा famous libraries and new alternatives to different current libraries. सबसे पहले जनाब आपको पांडास की लाइब्रेरी के बारे में पता होगा, लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि पांडास जो है वो लार्ज डेटा सेट पे बहुत स्लो काम करती है। तो उसका अल्टरनेटिव है पोलर्स। ये एक ऐसी लाइब्रेरी है जो आपको बहुत आसानी के साथ डिफरेंट किस्म के बेनिफिट्स देती है। सबसे पहले ये इजी टू यूज़ है, ठीक है, एम्ब्रेसिंगली पैरेलल कंप्यूटेशन के पे चलती है, यानी कि आपके सीपीयू कोर्स अगर आठ हैं तो आठ डिफरेंट प्रोसेसेस में कन्वर्ट कर देती है एक छोटे प्रोसेस को। पांडास ये काम नहीं कर सकती। एंड then आपके पास डिफरेंट किस्म के जो अपाची एरो के जो बेनिफिट्स हैं वो भी आपको मिलते हैं। This is close to the metal है, यानी कि अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आप बहुत आसानी के साथ इसको अच्छे से यूज़ कर पाएंगे in different kind of systems, खासतौर पे मेटल बेस्ड जो मैकबुक के सिस्टम्स होते हैं। And other than that you have some kind of other benefits, क्योंकि ये रस्ट के अंदर लिखी गई है जो basically one of the fastest growing platform है as compare to C sharp and C plus plus. And out of the core ये आपको बहुत ज़्यादा ऐसी फैसिलिटीज़ देती है जो पांडास नहीं दे सकती। अब पोलर्स को अगर आप देखेंगे तो पोलर्स एक ऐसी लाइब्रेरी जो आपको बहुत बेनिफिट देंगे। आज ही ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताइएगा क्या सच में आपने ये यूज़ किया या नहीं की। होपफुली नहीं की होगी। अगर आप एक एडवांस लेवल के डेटा एनालिस्ट हैं या डेटा साइंटिस्ट आप हैं तो आपको पोलर्स के बारे में नहीं पता होगा। इसको पोलार्स भी बोला जाता है, पोलर्स भी बोला जाता है, but I would go with Polars. Next है मॉडिन्स, ठीक है। मॉडिन्स या मॉडिन्स जो है ये एक ऐसी लाइब्रेरी है जो पांडास का अल्टरनेटिव है और ये क्यूरी कंपाइलर है बेसिकली, ठीक है। तो ये क्या करता है, डेटा फ्रेम को लेता है। जैसे आप इंपोर्ट पांडास एज पीडी करते थे, आप import Modin dot pandas as PD जब करेंगे तो आपका ये फास्टेस्ट वे में रिस्पॉन्स करेगी और इसकी एपीआई जो है वो भी बहुत जल्द आने वाली है। ये बेसिकली क्या करती है, ये पांडास को यूज़ करती है और उसके अंदर डिफरेंट किस्म के जो फंक्शंस हैं वो इंप्लीमेंट करने के बाद इसको फास्ट बना देती है ऑन बिगर डेटा सेट। मैं जब भी लार्ज डेटा सेट पे काम करता हूँ तो मैं मोडिन को यूज़ करता हूँ because this is very fast और ये बेसिकली पांडास के ऊपर कंपाइल हुई है। और अगर आप गौर करें यहाँ पे पांडास जो है P D dot read C S V, अगर आप दो जी बी का डेटा है उसे लेके आते हैं तो इन्होंने बताया है कि मेरे पास ये वाला सिस्टम था, eight core Intel core i nine C P U के बराबर था। और अगर आप बैकएंड पे चेक करें तो मेरे पास P D dot read C S V को करने के लिए पांडास ने पैंतीस सेकंड लिए और वही काम two point five x faster किया मॉडिन ने, and which is one of the biggest advantage of Modin's.
देन अगर मैं इज नल की यहाँ पे बात करूँ तो 1.67 सेकंड लिए इसने और इसने 404 मिली सेकंड लिए, यानी कि चार एक्स फास्टर है नल वैल्यूज को फाइंड आउट करने में। दो जीबी के डेटा की बात हो रही है। और यहाँ पे D F dot apply map, अगर आप डिफरेंट किस्म के फंक्शंस अप्लाई करते हैं, now Modin's is 5.1 x faster. इस लाइब्रेरी को आप आज ही टेस्ट करें और बड़े डेटा सेट पे इसका बहुत बड़ा एडवांटेज मिलेगा। ऑफकोर्स अगर आपके डेटा सेट छोटे हैं और आप छोटे-छोटे, अ, मतलब दस हज़ार बीस हज़ार रोज़ पे बात कर रहे हैं तो तब आपको पांडास बहुत अच्छे से काम, अ, कर सकती है। लेकिन हम बात कर रहे हैं थाउजेंड्स नहीं, मिलियंस ऑफ रोज़ की, मिलियन से भी ऊपर रोज़ की और हाई डिमेंशन डेटा की, दो जीबी का डेटा, तीन जीबी का डेटा, खासतौर पर ये बायोइन्फॉर्मेटिक्स में होता है, तो वहां पे मैं इस तरह की libraries को यूज़ करता हूँ। अगर आपके पास डेटा सेट टाइम सीरीज का डेटा है और सेंसर्स का डेटा और बहुत बड़ा डेटा सेट है, then I would highly recommend to go for Modin's instead of आपकी जो पांडास की लाइब्रेरी है। नेक्स्ट हम चलते हैं जी अगली लाइब्रेरी पे, ये है प्लॉट नाइन। ये ग्रामर ऑफ ग्राफिक्स की बेस पे चलती है। वो लोग जो आर प्रोग्रामिंग को सीख के आए हैं उनको पता होगा जी जी प्लॉट टू एक ऐसी लाइब्रेरी है जो यूज होती है in R to create stunning plots. Plot nine क्या है? ये बेसिकली ग्रामर ऑफ ग्राफिक्स के रूल को यूज करके आपको python के अंदर प्लॉट बनाने के लिए हेल्प आउट करती है। बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है। अगर आपने आर से शिफ्ट किया तो प्लॉट नाइन को प्लॉटिंग के लिए यूज कर लें। फिर आपके पास प्लॉटली तो है ही, आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा लोग जो है प्लॉटली को as a plotting library use करते हैं क्योंकि आप डिफरेंट किस्म के इंटरैक्टिव प्लॉट्स बना सकते हैं। ये एक ऐसी लाइब्रेरी है जो बहुत ज़्यादा, अ, अच्छे से काम करती है अगर आप प्लॉटली को यूज़ करते हैं। On the other side Altair या altair, ये वेगा की तरफ से बनी हुई लाइब्रेरी है। ये statistical visualisation library for Python है and this is much better than Plotly in some cases, लेकिन ऑफकोर्स प्लॉटली जो है वो दूसरी साइड पे बहुत अच्छे काम करती है। altair का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है, अगर आप गूगल की जो जुपिटर नोटबुक्स हैं यानी कि गूगल क्लाउड के ऊपर बात कर रहे हैं या गूगल कोलैब के ऊपर काम कर रहे हैं तो आप altair का यूज़ करें because this is kind of built in in Google Colab. ठीक है, तो altair और प्लॉटली ये दो प्लॉटिंग की इंटरैक्टिव विजुअलाइजेशन की आपके पास libraries हैं। इसके बाद अगली आती है पाई जी वॉकर। पाई जी वॉकर क्या करती है, ये ऑटोमेटिक एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस आपको करके दे देती है। ठीक है, और ये बहुत ही कमाल लाइब्रेरी है। आप यही समझ लें कि टैबल्यू आपके पास python के अंदर आ गया। सो इस लाइब्रेरी को भी यूज़ करें और ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आप, आपको ये लाइब्रेरी कैसे लगी। Believe me it is stunning. अगर आपने क्विक बड़ी ही जल्दी प्लॉट्स बनाने हैं, गो फॉर पाई जी वॉकर, और इसकी डॉक्यूमेंटेशन बहुत ईजी है, इसको आने वाले लेक्चर्स के अंदर मैं और भी डिफाइन करने वाला हूँ। देन हमारे पास जो अगली है पांडास प्रोफाइलिंग या वाई डेटा प्रोफाइलिंग। आप में से काफ़ी लोग इसको ऑलरेडी जानते हैं, लेकिन जो नए हैं उनसे मैं कहूँगा कि ये वाली एक ऐसी लाइब्रेरी है जो आपको ऑटोमेटिक एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस करके देती है, यानी कि डेटा जैसे ही आपके पास आया ये उसको ऑटोमेटिकली एक्सप्लोर करके आपके सामने रिपोर्ट्स बना देती है। सिर्फ यही नहीं, एक और लाइब्रेरी जिसका नाम है स्वीटविज। स्वीट विज जो है ये भी बेसिकली आपकी एक ऐसी लाइब्रेरी है जो आपको पांडास बेस्ड लाइब्रेरी के बेस पे विजुअलाइजेशन करके देती है और ऑटोमेटिक ईडीए की रिपोर्ट देती है। And EDA is one of the important task for any kind of, uh, data science project.
नेक्स्ट हमारे पास है ऑटोविज। ऑटोविज जो है ऑफकोर्स ये भी ऑटोमेटिक ईडीए करने के लिए हमें हेल्प आउट करती है। और इसके अलावा जो अगली लाइब्रेरी है वो है डीटेल। डीटेल जो है ये बेसिकली आपको अगेन वही काम करने के लिए हेल्प आउट करती है जो ऑटोमेटिक ईडीए है। तो मैंने ऑटोमेटिक ईडीए की आपको एक ये बताई, दो तीन चार पाँच। अब देखिएगा यहाँ पे हमारे पास जो ऑटोमेटिक ईडीए पाईजी वॉकर एक, पांडास प्रोफाइलिंग दो, या वाई डेटा प्रोफाइलिंग इसका न्यू नेम है बाय the way, sweet विज तीन, ऑटोविज चार, डीटेल पाँच, और आपके पास एक और लाइब्रेरी है जिसका नाम है डेटा प्रेप। डेटा प्रेप क्या करती है, ये low code data preparation in Python है, यानी कि आप लो कोडिंग के थ्रू अपने डेटा को प्रिपेयर कर सकते हैं फॉर बिग टास्क, ठीक है। तो ये भी आपको बेसिकली एक हेल्प आउट करती है टू प्रिपेयर योर डेटा। फिर चलते हैं डेटा रैंगलर। ये बेसिकली लाइब्रेरी नहीं है, ये वी एस कोड की एक्सटेंशन है जिसे आप इंस्टॉल कर लेते हैं और इंस्टॉल करने के बाद किसी भी डेटा के ऊपर जब आप उसको रन करते हैं, जैसे क्लिक की मांद होता है और आप एट दी एंड अपना ऑटोमेटिक डेटा रैंगलर जो है वहीं पे ले आते हैं, यानी कि आपके डेटा को आप देख सकते हैं, उस पर, अ, सारे काम कर सकते हैं। ऑफकोर्स इसके बारे में भी डिटेल वीडियो जो है मैं आने वाले दिनों के अंदर बनाने वाला हूँ। देन आपके पास आती है Leda, one of the best libraries जो मुझे इतनी पसंद है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर आप ईडीए भी करेंगे और एलएलएम भी करेंगे, यानी कि लार्ज लैंग्वेज मॉडल को आप डेटा विजुअलाइजेशन के तौर पे यूज़ कर सकते हैं, आप डेटा के साथ चैट कर सकते हैं, सीएसवी की फाइल हो, कोई भी बड़ा डेटा हो, छोटा डेटा हो, लीडा लाइब्रेरी के थ्रू आप ऑटोमेटिक ईडीए भी कर सकते हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन है आपने प्लेन इंग्लिश में लिखना है, at the end you will get answer from Leda. And of course अगर आप लीडा को यूज़ करते हैं, one of the important thing is ये ऑटोमेटिक, um, ऑटोमेटिकली एक्सप्लोर करती है डेटा को, चैट जीपीटी के एल्गोरिथम को यूज़ करती है और इन्फोग्राफिक्स भी आपको बना के देती है। और इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इसके अंदर माइक्रोसॉफ्ट की भी कंट्रीब्यूशन है। अगर आप इसको देखेंगे, इसको यूज़ करेंगे, please go ahead and let me know कि आपको ये कैसी लगी। और मुझे पता है आप में से काफ़ी लोगों ने इसको सुना भी नहीं होगा। Then yellow brick. Yellow brick एक ऐसी लाइब्रेरी है जो machine learning टास्क या machine learning के डेटा को विजुअलाइज करने के लिए हमें हेल्प आउट करती है। और येलो ब्रिक से क्या होता है, जब आप machine learning का कोई भी टास्क कर रहे होते हैं ना, तो उस टास्क के लिए आपको विजुअलाइज करना बहुत ज़रूरी होता है डिफरेंट चीज़ों को, तो येलो ब्रिक आपको हेल्प आउट करेगी। ऑफकोर्स साइकिट लर्न भी है, there are many other libraries जो machine learning के लिए यूज होती हैं, but yellow brick is one of the best libraries I would say. Then है जी पाई कैरेट। पाई कैरेट क्या करती है, जो साइकिट लर्न के थ्रू आप जितना भी काम करते हैं पाई कैरेट उसे ऑटोमेट कर देती है, यानी कि ये ऑटोमेटिकली बेस्ट मॉडल आपको सिलेक्ट करके देती है, बेस्ट वेट आपके लिए कैलकुलेट करती है। And there are many things जो साइकिट लर्न के अंदर आपको मल्टीपल लाइंस ऑफ कोड में करने पड़ते हैं, पाई कैरेट ऐसे चुटकियों में आपको करके दे देती है, ठीक है। So PyCaret is another library. Then आपके पास अगर पाई कैरेट को आपने यूज़ करना है तो ये आपके पास बेनिफिट्स हैं। एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस आप कर सकते हैं, डेटा को प्री प्रोसेस कर सकते हैं, मॉडल को ट्रेन कर सकते हैं, मॉडल को एक्सप्लेन भी करती है, और यही लाइब्रेरी एम एल ऑप्स के अंदर यूज़ होती है।
machine learning operations के अंदर, यानी कि बड़े टास्क जो है आप इससे कर सकते हैं। तो ये पांच टास्क किसी भी एक डेटा एनालिसिस, डेटा साइंटिस्ट के लिए या डेटा एनालिस्ट के लिए बहुत ज़रूरी हैं। इस वजह से ये लाइब्रेरी के ऊपर भी हम डिटेल में गुफ्तगू करने वाले हैं आने वाले दिनों के अंदर। Then we have auto S K learn. Scikit learn एक ऐसी लाइब्रेरी है जो सभी को पता होगा, लेकिन साइकिट लर्न को भी ऑटोमेटिकली यूज करने के लिए you can use auto S K learn. Automatically S K learn actually provide out of the box supervise machine learning build around scikit learn machine learning library. Auto S K learn automatically search for different kind of best possible options for a model, और वो उसके हिसाब से आपको फिर डिटेल बता देती है। एंड मुझे पता है आप में से काफ़ी लोग हैं जिनको इसके बारे में नहीं पता होगा। Write down in the comment section अगर आपको सच में नहीं पता। और यहाँ पे मैं एक बात कर जाऊँ, ये जितनी भी libraries हैं पहले मैंने कभी इनका जिक्र नहीं किया। रीज़न बिहाइंड दैट वाज कि बेसिक libraries अगर आपको आती हैं then you go towards these kind of libraries. और अब मैं क्यों जिक्र कर रहा हूँ, because you need to learn the advance data scientist skills या डेटा एनालिस्ट स्किल्स सेट, और उनको यूज़ करते हुए आपको दुनिया के साथ मैच करना है। और यही खूबसूरती है इस कोर्स की जो अब आप देख रहे हैं python ka chilla 2024। और इस कोर्स के अंदर सब कुछ आप अच्छे से सीख पाएँ, यही मेरी तमन्ना है। और इसी वजह से लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया अगर आप रजिस्टर करवाना चाहते हैं। Coming back to the point, यहाँ पे हमारे पास एक और लाइब्रेरी जिसका नाम है M L box. M L box क्या करती है, ये powerful automatic machine learning Python library है। ये क्या करती है, ऑटोमेटिकली आपके डेटा को machine learning के थ्रू मॉडल को ट्रेन करती है और उसे अप्लाई करने में हमें हेल्प आउट करती है। अब आपने देख लिया होगा कि हमारे पास कितनी libraries हैं। अगर मैं गिनूं शुरू से जितनी मैंने आपको बताई हैं, आपने मुझे बताना है आपको कितनी आती हैं। पहली polar, दूसरी मॉडिन्स, तीसरी प्लॉट नाइन, चौथी प्लॉटली, पांचवी altair, छठी पाईजी वाकर, सातवीं पांडास प्रोफाइलिंग, आठवीं स्वीटवीज, नौवीं ऑटोवीज, दसवीं डिटेल, ग्यारहवीं डेटा प्रेप, बारहवीं ये लाइब्रेरी तो नहीं है but I will consider as a tool data wrangler, तेरह लीडा, चौदह येलो ब्रिक, पंद्रह पाई कैरेट, सोलह ऑटो एस के लर्न एंड सत्रह एम एल बॉक्स। आपको इन सेवनटीन libraries में से किस लाइब्रेरी का पता था और कितनी libraries आपने यूज़ की हैं किस टास्क के लिए, let me know in the comment section and I will let you know कि किस तरीके से आप इसको इंप्रूव कर सकते हैं। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें and see you in the next lecture. Take care, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।